गूढानिं, स्टुडेंट्स ऐज हम कॉमन साइज स्टेटमेंट अनैलेसिस करेंगे इसमें हमने क्या करना आज हम इसके प्रैक्टिकल पॉरिशन साथी करेंगे क्उमन साइज स्टेटमेंट में दो चीजे बनायेंगे एक होत्只 balance sheet और एक होत्व होत्व है income statement यह दोनों का practical आज हम करेंगे अगर हम बात करें common size statement की common size statement में क्या करना है अगर इसमें दो तरह की statement बनने जैसे कि मैंने अभी पताया balance sheet as well as income statement अगर हम income statement की बात करें income statement का जब practical करेंगे तो उसमें हमने क्या करना है जो हमारी sales है sales की हमने percentage कितनी assume करनी है 100% sales की percentage 100% assume करनी है और जब बाकी items होगी उसको sales की percentage के accordingly निकाल ला है ठीक है यहाँ पर क्या लिखा गया है taking sales to be equals to 100 all other items in the income statement of a year are expressed as a percentage to sales इसका मतलब क्या है कि जब हमने sales की percentage को 100% assume करके जो बाकी items है बाकी items की हमने percentage निकालनी है sales को base लेके sales की percentage को base लेके बाकी items की हमने percentage निकालनी है यह जब हम practical करेंगे तब ज़्यादा clear हो जगा यह point यह एक बड़ाया देख लीजीगा in case of balance sheet अगर हम balance sheet की बात करें तो इस case में क्या अगर हमारी assets है assets के case में total assets हमने 100% assume करनी है total assets की percentage हमने 100% assume करनी है और liability के case में हमने liability की percentage total liability की percentage 100% assume करनी है और इसके basis पे हमने क्या करना है इनको base लेके हमने बाकी items को निकालना है जैसे कि हम आगे practical की बात करते हैं जैसे balance sheet दीगी हमें common size balance sheet चीक है इसमें में question कैसे आएगा question में सिर्फ आपको यह चीज गिवन होगी जो मैं circle करneyman सिर्फ वह वाले चीज गिवन होगी यह वाला portion और यह वाला portion यह वाले चीज गिवन होगी और यह वाला data चीक है इसके साथ है आपको these two years का 2006 and 2007 यह यह बस चीज दी होगी आपको गिवन होगी और आपने common size balance sheet बनानी है and common size balance sheet का format यह रहेगा यह जो दी हूँ है assets, current assets, fixed assets, current liability, total liabilities यह सारी जो है यह आपने format as it is learn करना है so that अगर पेपर में practical question 10 marks का है जितने भी marks काता है आपको आता हो वैसे तो यह बहुत easy question है, इसको अगर solve करेंगे तो बहुत easy है, मैं बताती हूँ अभी कैसे solve करना है अगर हम बात करें, तो यह मैंने बता दिया question में यह जो मने circle की है चीज़े, यह given होगी और आपको balance sheet का format जो है, वो as it is easy, याद करना पड़ेगा अब जैसे हमें 2006 की amount given है, 2007 की amount given है, अब हमने इसमें क्या करना है, हमने percentage calculate करनी है, वो पूलेंगे make a common size balance sheet statement, ठीक है, उसमें हमने क्या करना है, percentage हमने कैसे calculate करनी, जैसे कि मैंने बताया, अगर balance sheet हो, उस case में क्या करना है, asset की case में total asset को हमने 100% assume करना है, यहाँ पर देखो total assets कितनी है, 14,35,000, इसको हमने यहाँ पर क्या किया है, 100% assume किया है, ऐसे मैंने बोरा था, अभी total liabilities को 100 assume करना है, अब यहाँ पर हम total liabilities की बात करें कितनी है, 14,35,000, अब इसको हमने क्या किया है, 100 assume किया है, अब इस percentage को base मान के हमने ये सारी percentage calculate करनी है इस percentage को बेस मान के ये सारी percentage calculate करनी है अब इसमें कैसे निकालना है जब हम 2006 की बात करें तो फिर हमें क्या given है current action में cash in hand दिया गया है 20,000 रुपीज अब 20,000 दिया है अब हमने इसकी percentage निकालनी है ये अब कैसे आएगी अब ध्यान से सुनियेगा ये क ऐसे calculate करना है percentage है जब हमने निकालनी है यहाँ पर लिखेंगे 20,000 divided by total assets हमने base किसको माना है total assets को total assets को हमने 100 assume किया है न तो फिर इसलिए कहां आजेगा नीचे आकर divide होजेगा 20,000 divided by 14,35,000 into 100 जब हम इसको solve करेंगे तो हमारे पास कितनी percentage आजेगी 1.39% चीक है तो यह बारी आगे 2006 की cash in hand and bank की percentage चीक है अगर हम बात करें bills receivable की bills receivable में क्या है 1,50,000 total assets कितनी है 14,35,000 हमने क्या करना है 1,50,000 को हमने 14,35,000 से divide करके into 100 करेंगे तो हमारी क्या percentage जादेगी 10.45% ऐसी अगर हम बात करें stock की stock हमारे पास कितना है 2,50,000 total assets कितनी है 14,35,000 2,50,000 को हम क्या करेंगे 14,35,000 से multiply करके into 100 करेंगे तो हमारी percentage कितनी आजेगी 17.42% ऐसी total current assets हमारे कितनी है 6,20,000 6,20,000 को हमने किस से divide करना है 14,35,000 के साथ into 100 करेंगे तो हमारी percentage कितनी आजेगी 43.21% समस लग गया हमने इसमें क्या किया 14,35,000 को हमने base माना है जिसको भी divide करना हर एक item को हमने किस से divide किया 14,35,000 से फिर हमने क्या किया उसको into 100 कर दिया और सभी की percentage आगी ठीक है यह था 2006 की बात अब 2007 के अगर हम बात करें 2017 के हमें यह given है 2017 के यह चीज हमें given है अब हमने इसमें भी ऐसी करना है हमने क्या करना है total assets 2007 के कितनी है 16,97,000 रुपिस अब हमने इसको क्या माना है base, base कितना 100 तो इसके basis पे हम बाकी percentage निकालेंगे जैसे कि यहाँ पर दिया हुए cash in hand हमार पास कितना 2007 में 80,000 रुपिस तो 80,000 रुपिस को क्या करेंगे पहले 80,000 रुपिस को divide करेंगे किस से 16,97,000 से into 100 into 100 करेंगे तो हमार पास क्या percentage आजेगी 4.71 यह देखेगा 4.71 परसेंट आगी ऐसी हमने बाकी निकालें bills receivable कितने 90,000 90,000 को किसे divide करेंगे total assets कितनी है 16,97,000 into 100 करेंगे तो हमारा यह आजेगा 5.30 ऐसी हम prepaid expenses की बात करें कितने है 2,000 2000 को किस के साथ divide करेंगे 16,97,000 के साथ then into 100 करेंगे तो हमारी 0.12% आजेगी चीक है मेरे क्या बोला है अगर 2006 की बात करें तो फिर हमने 2006 की asset को base मानना है अगर 2007 की बात करें तो 2007 की assets को हमने base मानना है यह portion clear हो गया यह इतना portion आपको उसके बाद हम बात करते हैं liabilities की liabilities के case में अगर हम देखे 2006 की बात करें मैंने क्या बोला था इसमें 2006 के अगर year की बात करें तो हमने total liabilities को base मानना है इस case में total liabilities हमारी कितनी है 14,35,000 ठीक है अब हम इसको base मान के बाकी सारी percentage निकालेंगे जैसे कि bills payable कितना ती होग है 50,000 तो हम क्या करेंगे 50,000 को divide करेंगे किस से 14,35,000 से into 100 कर देंगे into 100 करके हमारे पास क्या आजेगा 3.48 percentage हमारी आजाएगी ऐसे हम आगे क्या करेंगे 1,000,000 को divide करेंगे 14,35,000 into 100 करेंगे तो हमारी percentage आजेगी 6.97 ऐसी करते करते हमने यह सारी percentage निकाल लेनी है अगर हम बात करें 2007 येर की 2007 येर में भी ऐसी करना है 2007 येर के अगर हम बात करें तो इसमें क्या है हमारी जो total liability है अगर हम 2007 येर की बात करें तो उसमें क्या है हमारी total liability कितनी है 16,97,000 तो इसको हम क्या करेंगे base मानेंगे base मानना है मतलब 100% assume करना है तो इसको ही base लेके बाकी सारी ये percentage calculate करेंगे जैसे कि first है bills payable bills payable हमारे पास कितना दिया होगे 45,000 45,000 को हम किस से divide करेंगे 16,97,000 से into 100 करेंगे तो इसकी जो भी percentage होगे वो आजएगे वो कितनी बनी 2.65% आजएगी ऐसी हम बाकी बात करें 1,20,000 की 1,20,000 को हम किस से divide करेंगे 16,97,000 से into 100 करेंगे तो हमारे कितना आजएगा 7,07 ऐसी हम करके सारी जो है निकाल लेंगे जैसे यहाँ पर reserve and surplus की बात करें ट्रिपल ट्रिपल जीरो डिवाइड़ बाइ टोटल लाइबिल्टी हमारी कितनी है 16,97,000 अब इसको इसके साथ into 100 करेंगे दैन हमारी कितनी percentage आजएगी 13.08% तो ऐसी करके हमने सारा यह जो है common size balance sheet बनानी है तो यह था आज का practical अगर आप एक बार इसे practice करके देख लेना अगर कोई भी problem आए दैन मेरे से doubts clear कर लेना तो बाकी इसका जो है portion वह हम कल cover करेंगे कल हम common size income statement की practice करेंगे आप ऐसे करना यह practice करके आना कर कोई यह भी doubt हो तो मेरे से पूस लेना okay thank you class